नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा में कितना नंबर आने पे पास होते हैं, कितना नंबर आने पे फेल होते हैं और कितना नंबर आने पे बैक लगता है। पूरा डिटेल में इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और सब कुछ डिटेल में जानते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि ba परीक्षा में अगर पास होना है तो ba परीक्षा में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। तो मैं आपको बता दूँ कि अगर आप ba परीक्षा में पास होना चाहते हैं तो ba परीक्षा में पास होने के लिए आपको 100% में से 36% नंबर लाना होगा। यानी कि अगर आपका 100 नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 100 में से 36 नंबर लाना होगा। अगर आपका 80 नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 80 में से 29 नंबर लाना होगा। अगर आपका 75 नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 75 में 27 नंबर लाना होगा। और अगर आपका 50 नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 50 में से 18 नंबर लाना होगा। यानी कि आपका पेपर चाहे 100 नंबर का हो, चाहे 80 नंबर का हो, चाहे 75 नंबर का हो, चाहे 50 नंबर का हो, अगर आपको ba परीक्षा में पास होना है तो ba परीक्षा में पास होने के लिए आपको 100% में से 36% नंबर लाना होगा। यानी कि कुल मिलाकर कहा जाए तो आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है, अगर आपको ba परीक्षा में पास होना है तो आपको उतने नंबर का 36% नंबर पास होने के लिए लाना होगा। यानी कि अगर आपका 80 नंबर का पेपर होता है तो 80 का 36% नंबर लाना होगा। अगर आपका 100 नंबर का पेपर होता है तो 100 का 36% नंबर लाना होगा। अगर आपका 60 नंबर का पेपर होता है तो 60 का 36% नंबर लाना होगा। यानी कि आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है आपको ba परीक्षा में पास होने के लिए उतने नंबर का 36% नंबर आपको लाना होगा। बस ये बात याद रखिएगा। अब दोस्तों आगे हम लोग जानते हैं कि ba परीक्षा में किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे पास होते हैं, किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे फेल होते हैं और किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पे बैक लगता है। आगे हम लोग रिजल्ट के माध्यम से जानेंगे। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और आगे बढ़ते हैं और रिजल्ट के माध्यम से जानते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने पहला रिजल्ट आया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका 3 सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और सोशोलॉजी। यहाँ पे आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका 100-100 नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पे हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में 100 में से 33 नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में 100 में से 51 नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि मैंने आपको पहले बता दिया कि आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है आपको पास होने के लिए उतने नंबर का 36% नंबर लाना होगा। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में 100-100 नंबर का पेपर हुआ है, तो 100 नंबर का 36% निकालेंगे तो 36 नंबर होगा, जबकि यहाँ पे केवल 33 नंबर है, यानी कि 36 नंबर से कम है। तो यहाँ पे 36 नंबर से कम होने की वजह से हिस्ट्री के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, जबकि सेकेंड सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि सेकेंड सेमेस्टर में 36 नंबर से ऊपर है। अब पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में 100 में से 36 नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में 100 में से 47 नंबर आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका 36 नंबर से ऊपर है। अब सोशोलॉजी की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में 100 में से 49 नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में 100 में से 50 नंबर आया है। यानी कि सोशोलॉजी के अंदर भी आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका 36 नंबर से ऊपर आया है। और फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पास दिखा रहा है, यानी कि रिजल्ट में यहाँ पे पास दिखा रहा है।
अब यहाँ पे पास क्यों दिखा रहा है, क्योंकि यहाँ पे हिस्ट्री के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, फिर भी यहाँ पे पास क्यों दिखा रहा है, तो यहाँ पे पास इसलिए दिखा रहा है क्योंकि BA एग्जाम के अंदर पासिंग का नियम ये है कि अगर आपका सौ सौ नंबर का पेपर होता है और दोनों पेपर आपका दो सेमेस्टर में होता है और उस कंडीशन में अगर आपका दोनों सब्जेक्ट के नंबर को जोड़ने पे अगर आपका बहत्तर नंबर से ऊपर आता है, यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर के नंबर को जोड़ने पे अगर आपका बहत्तर नंबर से ऊपर आता है तो उस कंडीशन में आपको पास कर दिया जाता है। तो यहाँ पे जब आप तैंतीस नंबर इक्यावन नंबर को जोड़ेंगे तो यहाँ पे बहत्तर नंबर से ऊपर हो जाएगा, यानी कि ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पे बहत्तर नंबर से ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पे इसको पास किया गया है। तो इस बात को याद रखिएगा कि अगर आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर होता है और तीनों में से किसी एक सब्जेक्ट के अंदर भी या किसी भी सेमेस्टर में अगर आपका कम नंबर आता है और दोनों सेमेस्टर के नंबर को जोड़ने पे अगर आपका बहत्तर नंबर से ऊपर आता है तो उस कंडीशन में आपको पास कर दिया जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं और दूसरे को देखते हैं। यहाँ पे आप दूसरे को ध्यान से देखिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। यहाँ पर आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पे हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से चौवन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से पचास नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। अब पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से चालीस नंबर आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से कम है, जबकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है, क्योंकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। अब पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से अंठावन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से चौंसठ नंबर आया है। यानी कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। अब फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फाइनल रिजल्ट के अंदर आपका सप्लीमेंट्री दिखा रहा है, वो भी सप्लीमेंट्री किस में लगा है, तो सप्लीमेंट्री आपका पॉलिटिकल साइंस के फर्स्ट सेमेस्टर में लगा है, क्योंकि पॉलिटिकल साइंस के फर्स्ट सेमेस्टर में आपका केवल बीस नंबर है, यानी कि यहाँ पे पासिंग नंबर नहीं आया है, छत्तीस नंबर से कम है। तो यहाँ पे छत्तीस नंबर से कम होने की वजह से, यानी कि पॉलिटिकल साइंस के फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर ना आने की वजह से यहाँ पे आपका पॉलिटिकल साइंस के फर्स्ट सेमेस्टर में क्या हुआ है, बैक लगा है, यानी कि सप्लीमेंट्री लगा है, यानी कि यहाँ पे बैक लगा है। तो यहाँ पे दोस्तों इस बात को याद रखिएगा कि अगर आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर होता है और उसमें से किसी भी सब्जेक्ट के अंदर किसी भी सेमेस्टर में अगर आपका पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में आपका बैक लग जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं और तीसरे रेट को देखते हैं। यहाँ पे आप तीसरे रेट को ध्यान से देखिए, यहाँ पर आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और सोशोलॉजी। यहाँ पर आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पे हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से उन्नीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से पैंतालीस नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से कम है, जबकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है, क्योंकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। अब पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से छत्तीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से अड़तीस नंबर आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है।
अब सोशोलॉजी की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में 100 में से 27 नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में 100 में से 14 नंबर आया है। यानी कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से कम है। तो यहाँ पे फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रिजल्ट के अंदर फेल दिखा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे फेल क्यों दिखा रहा है और फेल क्यों किया गया है, इसको ध्यान समझिए। यहाँ पे दोस्तों फेल इसलिए किया गया है क्योंकि यहाँ पे दोस्तों पॉलिटिकल साइंस को छोड़ करके बाकी दो सब्जेक्ट के अंदर यानी कि हिस्ट्री के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है और सोशोलॉजी के अंदर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। तो यहाँ पे दो सब्जेक्ट के मिला करके तीन सेमेस्टर में पासिंग नंबर ना आने की वजह से यहाँ पे फेल किया गया है। तो इस बात को याद रखिएगा कि अगर आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर होता है और तीनों सब्जेक्ट का पेपर अगर दो सेमेस्टर में होता है और दो सब्जेक्ट के अंदर मिला करके अगर आपका तीन सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में आपको फेल कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोगों ने जान लिया कि बी एग्जाम के अंदर किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पर पास होते हैं और साथ ही साथ आप लोगों ने ये भी जान लिया कि बी एग्जाम में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। बस आपको एक बात याद रखना है कि आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है आपको पास होने के लिए उतने नंबर का छत्तीस परसेंट नंबर आपको लाना होगा। अगर आप बस छत्तीस परसेंट नंबर को याद रखेंगे और छत्तीस परसेंट या छत्तीस परसेंट से ऊपर नंबर लाएंगे तो उस कंडीशन में आप पास हो जाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।